गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। बेटा आज हम लोग पढ़ने वाले हैं खेलों की अहमियत, यानी जो हम लोग खेलते हैं, जो खेल खेले जाते हैं उसकी क्या अहमियत है। आप लोगों के पेपर में देखने में आया है भाई इस तरह के सवाल, तो चलिए पढ़ लेते हैं। यहाँ लिखा है, हर बच्चे के लिए खेलों की बड़ी अहमियत है, खेल के बगैर बच्चे की ज़िंदगी अधूरी है। ठीक है, यानी हम सबकी लाइफ में, ज़िंदगी में खेलों की एक अलग ही जगह है, है ना। माँ बाप भी उम्र के एतबार से बच्चों के लिए खिलौने लाते हैं, है ना। जिस हिसाब से बच्चे की उम्र होगी उसी हिसाब से माँ बाप क्या करते हैं, बच्चों के लिए खिलौने लाते हैं, टॉयज़ लाते हैं। ठीक है, क्योंकि बच्चों के लिए खिलौनों की बड़ी अहमियत है। खेलने से जिस्म में चुस्ती और फुर्ती रहती है। बिल्कुल ठीक बात है, अगर आप खेलते हैं कूदते हैं तो आपके अंदर ना एनर्जी रहती है। ठीक है, चुस्ती फुर्ती रहती है, आपके ऊपर सुस्ती नहीं आती है, काहिलियत नहीं आती है। ठीक है, सेहत भी ठीक रहती है। अगर आप बैठे रहेंगे हर वक्त तो आपकी सेहत क्या हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी। अच्छी सेहत के लिए खेलों का होना ज़रूरी है, यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी सेहत अच्छी रहे तो उसके लिए आपको क्या करना है, खेल खेलने हैं। पढ़ाई और खेल का गहरा ताल्लुक़ है, है ना। यानी जिस तरह से हमारी लाइफ में पढ़ाई इम्पॉर्टेंट है उसी तरह से खेल भी इम्पॉर्टेंट है, और इन दोनों का आपस में एक गहरा रिश्ता है। क्या रिश्ता है, तो देखिए लिखते हैं, पढ़-, खेल के बगैर पढ़ाई और पढ़ाई के बगैर खेल बेकार है, है ना। क्योंकि हम बहुत सारी चीज़ें खेल खेल में सीखते हैं, है ना। अब देखिए लिखते हैं, कुछ खेल सस्ते और आसान होते हैं, उनको हर जगह और हर बच्चा खेल सकता है। भाई देखिए कुछ ऐसे खेल होते हैं जिनके लिए हमें आ, किसी तरह के टूल्स की या टॉयज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसे हम जनरली ऐसे ही खेल लेते हैं। तो जैसे देखिए यहाँ लिखते हैं जैसे खो खो, है ना, दौड़ बैठक, है ना, दौड़, कबड्डी वगैरह। ये खेल क्या है, इन खेलों को देसी खेल कहा जाता है और ये बहुत आसानी से खेले जा सकते हैं। इनके लिए किसी तरह के कोई खिलौने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आगे कहते हैं कुछ खेलों में सामान की ज़रूरत भी होती है, जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी वगैरह, है ना। तो अब इसमें भाई एक बात बताइए, बिना बैट के बिना बॉल के आप क्रिकेट कैसे खेल सकते हैं? ठीक है, बिना बॉल के बिना नेट के आप फुटबॉल कैसे खेल लेंगे, है ना। तो इसी तरह से इनके लिए क्या है, इनके लिए ये चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, सामान की ज़रूरत होती है। ठीक है, और इन खेलों को गैर मुल्की खेल कहते हैं, जबकि हॉकी जो है ये हमारा देसी खेल है, लेकिन हाँ बाकी चीज़ें जो हैं ये विदेशी हैं। अब लिखते हैं कुछ घरों में खेलने वाले खेल होते हैं जिनको हम घरेलू खेल कहते हैं, जैसे शतरंज, कैरम, लूडो, है ना। तो अब ये सारे जो है आपके टेबल टेनिस वगैरह, ये सब खेल कैसे हैं जिन्हें आप घर में इंडोर गेम, आपने इंग्लिश में पढ़ा होगा ना, एक होते हैं आपके इंडोर गेम्स, है ना, जिन्हें आप घर में खेलते हैं, एक होते हैं आपके आउटडोर गेम्स। आउटडोर गेम्स कहा जाता है जिन्हें हम घर के बाहर खेलते हैं, ठीक है। तो इंडोर गेम्स को ही यहाँ पे ये क्या कह रहे हैं, घरेलू खेल कह रहे हैं, जो हम घर के अंदर बैठ के खेल सकते हैं। आगे लिखते हैं, खेलों से हमें वक्त की पाबंदी करनी आ जाती है। जब हम खेल खेलते हैं ना तो उनसे हमें वक्त की पाबंदी करना आ जाती है कि भाई इस टाइम पे खेल शुरू होगा तो हम वक्त के पाबंद हो जाते हैं, क्योंकि हर खेल के लिए मुकर्रर वक्त होता है, ठीक है। आपस में मेल मिलाप का सबक भी सीखने को मिलता है, ठीक है, क्योंकि कोई भी खेल ऐसा नहीं है जो बिना टीम के खेला जाता हो। तो इससे क्या है, हमें आपस में कॉपरेशन करना आता है कि हम कैसे एक दूसरे के साथ कॉपरेट करें, किस तरह से खेलें, है ना। इसके बाद कप्तान की बात मानने से फर्मा बरदारी का जज्बा भी पैदा होता है, क्योंकि भाई जो भी कप्तान होता है, जो भी लीडर होता है गेम का, है ना, उसका क्या होता है, हमें उसकी बात माननी पड़ती है, जिस हिसाब से वो डायरेक्शन करता है उसी तरह से हम लोग को करना पड़ता है, है ना, कि तुम कीपिंग करो, तुम बॉलिंग करो, तुम इधर खड़े हो, तुम फील्डिंग करो, तो क्या है, हम उसी हिसाब से करेंगे, ठीक है। तो इससे फर्मा बरदारी का जज्बा आता है, अपने ऊपर और अपने साथी को तरजीह देने का जज्बा उभरता है कि भाई हम जीते तो जीते, हमारा दोस्त भी जीते, है ना। तो क्या है, जब आप ग्रुप वर्क करते हैं तो उसमें आपको कुछ भी, मतलब हम कहते हैं ग्रुप वर्क से एक अलग ही एनर्जी, एक अलग ही डिसिप्लिन जो है वो आता है, ठीक है। आगे चलिए, अब देखिए लिखा है, हमारे मुल्क में खेलों को एक अहम मुकाम दिया जा रहा है। अच्छे खिलाड़ियों को इनाम इकराम से नवाजा जाता है, यानी उन्हें इनाम दिए जाते हैं, प्राइज़ दिए जाते हैं, ताकि और लोगों के अंदर भी जज्बा आए खेलने का, उनसे दूसरों को अपनी कारकर्दगी दिखाने का मौका मिलता है ना। इससे क्यों, अगर आपको गिफ्ट मिलेगा तो आपका भी लगेगा ना कि हाँ भाई हमें भी करना चाहिए, ठीक है। आगे लिखा है, खिलाड़ी गैर मुल्कों में जाकर खेलते हैं, आपको पता है, ठीक है, और शानदार अपनी कारकर्दगी दिखाते हैं, यानी अपने कारनामे अंजाम देते हैं और अपने मुल्क का नाम क्या करते हैं, रोशन करते हैं, ठीक है। इसीलिए हमें अपने बच्चों में खेल का शौक़ पैदा करना बहुत ज़रूरी है, ताकि उनका मुकम्मल फ़रोग़ हो सके और वो मुल्क के लिए कभी कदार क्या शोहरत की भी बाइस बन सके, है ना, यानी अच्छी शहरी भी बन सके और मतलब अगर वो गेम की दुनिया में जाना चाहते हैं तो वो वहाँ पे नाम कमा सकें, ठीक। तो ये एक छोटा सा हमारा ऐसे था जो हमने पढ़ा है किसके ऊपर, खेलों के ऊपर, ठीक है। चलिए तो इस वीडियो को हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसके अलावा पसंदीदा शख्सियत है और खेलों की अहमियत है, बहुत सारे आपके अपलोड हैं, आप लोग उन्हें देख सकते हैं। मैंने ना एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी है उर्दू Mazmoon करके, है ना, उसमें सारे आपके urdu Mazmoon essay वगैरह है, तो आप उस प्लेलिस्ट पे अगर जाएंगे तो वहाँ सारे आपको essay मिल जाएंगे। इंडिपेंडेंस डे का भी डाल दिया है मैंने, रिपब्लिक डे का डाल दिया है, है ना, बसंत के मौसम पे essay डाल दिया। तो जो जो essay अपलोड है आप उनको देखिए। इसके अलावा आपको जो essay चाहिए वो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूँगी कि जल्द से जल्द आप लोग के लिए essay अपलोड किए जाए। चलिए तो वीडियो को यही ख़त्म करते हैं। Thank you for watching.